अब आपको पता है कि इसका तो फॉर्मूला हमें पता है लेकिन यह वाली वैलू कैसे सेपरेट होगी उसको लेट करना पड़ेगा आपको रूट टू एक्स स्क्राइड डॉट एक्वल सु पहले टी मानो बैरेकली मत करो गई फिर कन्फूशन हो जाएगा आपको एक्स करके इतना हो जाएगा आपको लिखा हुआ है, सर यहां पर लिखा हुआ है 3X, क्या इससे replace हो सकता है, सर नहीं हो सकता replace, तो यानि कि केवल X को replace करऊ है, केवल किसको replace करो, X को, इस 3 को बाहर रख दो, ऐसे 3 को ऐसे बाहर रख दो, आया कुसमझगा, ऐसे करके बाहर शोग दो, केवल यहां पर X की value और DX की value आजाएगी, dt upon true root को, X को नीचे नहीं लेना है, X को अपने जब बाल दिया है, बता समझ में आया गया, आया को समझ में, X.DX छोड़ दिया, इन दोनों को नीचे बेज दिया, मैंने, अब replace कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है, देखो, integrate यह 3 है, X.DX ऐसा है, के खना आपके लिए, 1 square plus root 2 X square 5 square, इसको मैं कैसे छोड़ूँगा, X.DX जाए क्या हो जाएगा, मेरे पास dt, यह मैं यहाँ लिख देता हूँ, dt upon 2 root 2, और यह हो गया, प्यास 1 upon, इसकी value 1 का square, और इसको मैंने क्या माना है, T, तो यह T का square, इस constant सारे बाहर रख दो, 3 upon 2 root 2, constant है, बाहर चोड़ो, और यह dt upon 1 का whole square, और यह T का whole square, अब आपको समचना जाएगा, आपको बताएक identity होती है, मेरे पास, सरको अंसी है, a square plus x square वाली, क्या होता है उसके अंदर, सर, उस identity में 1 by a, tan inverse x by a, plus c होता है, तो वही चीज़ आप यहां करो, 3 upon 2 root 2 को छोड़ो, के वाल, इसके लिए answer हो जाएगा, 1 by a, a की value तो 1 ही होती है, तो लिखने के ज़रूद नहीं है, tan inverse x, x की value मतलब t, और plus c, आगया समझ में, बिल्कुल आगया सर, constantly multiply हो जाएगा यह, तो यह 3 upon 2 root 2, tan inverse, t की value कितनी मानिक की देखा, आपने, यही t की value, अब बताओ क्या समय में नहीं आया, clear है, यह हो जाएगा, आपका final answer complete, question नमर 5, completed,